नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड कैबिनेट की बैठक। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में शुक्रवार को झारखंड कैबिनेट की बैठक हुई, जिसमें कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए। कैबिनेट ने झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड के ग्रामीण घरेलू उपभोक्ताओं को वन टाइम सेटलमेंट योजना के अंतर्गत राहत प्रदान करने सहित कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए। कैबिनेट ने प्रमुख फैसले इस प्रकार लिए। कैबिनेट ने शराब की खुदरा बिक्री पर एक्साइज ड्यूटी को बढ़ाने का निर्णय किया है, जबकि स्पेशल एक्साइज ड्यूटी को हटा दिया जाएगा। झारखंड राज्य अंतर्गत अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के नियंत्रणाधीन संचालित विभिन्न आवासीय विद्यालयों का संचालन गैर सरकारी संस्थाओं के माध्यम से कराने की अवधि को विस्तार दिया गया। बिजली बिल को लेकर हेमंत सरकार। झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार ने राज्य के ग्रामीण बिजली उपभोक्ताओं को बड़ी राहत दी है। ऊर्जा विभाग ने ग्रामीण उपभोक्ताओं के लिए वन टाइम सेटलमेंट योजना की घोषणा की है। इसके तहत अब ग्रामीण इलाकों के बिजली उपभोक्ता अपने बकाया बिजली बिल का भुगतान अधिकतम चार किस्तों में कर सकते हैं। बता दें, सरकार ने डीपीएस चार्ज माफ करने का भी निर्णय लिया है। इससे ग्रामीण उपभोक्ताओं को बड़ी राहत मिलेगी। शुक्रवार को झारखंड मंत्रालय में कैबिनेट बैठक हुई। इसमें कुल तैंतीस प्रस्ताव पर मुहर लगाई गई। झारखंड सरकार अब नहीं बेचेगी शराब। राज्य सरकार अब शराब नहीं बेचेगी। बता दें, सरकार अब इसे निजी कंपनियों और फार्मों के जरिए ही बेचेगी। ऐसा निर्णय शराब की बिक्री में हो रही भारी नुकसान को देखते हुए लिया गया। इस निर्णय पर मोहर शुक्रवार को कैबिनेट की बैठक में लगाई गई। जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर परीक्षा पर अंतिम निर्णय 15 जून तक। सीबीएसई बारहवीं की परीक्षा रद्द होने के बाद भी झारखंड में मैट्रिक व इंटरमीडिएट की परीक्षा के आयोजन को लेकर निर्णय अभी तक नहीं लिया जा सका है। बता दें, झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार फिलहाल सीबीएसई द्वारा बारहवीं बोर्ड के विद्यार्थियों को प्रमोट किए जाने की प्रक्रिया जारी किए जाने का इंतजार कर रही है। इसके बाद ही शायद कोई निर्णय लिया जा सकेगा। बता दें, झारखंड में 15 जून तक मैट्रिक व इंटर की परीक्षा पर अंतिम निर्णय लिए जाने की संभावना है। 17 सितंबर से देवघर से उड़ान भरेगा विमान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने जन्मदिन पर आगामी 17 सितंबर 2021 को देवघर का बड़ा तोहफा देने वाले हैं। बता दें, इस दिन PM Shri Modi Deoghar international airport का उद्घाटन करेंगे। गुरुवार को दिल्ली में गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे के प्रस्ताव पर केंद्रीय नागरिक उड़ान राज्य मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने देवघर एयरपोर्ट के काम को फाइनल करने के साथ साथ इसके उद्घाटन की टाइमलाइन तय कर दी है।
रांची के बिरसा जैविक उद्यान के बाघ शिवा की मौत। झारखंड के रांची जिले के ओरमांझी स्थित भगवान बिरसा जैविक उद्यान के शिवा नामक बाघ की मौत हो गई है। बता दें, उद्यान के निदेशक यतीन्द्र कुमार दास ने बताया कि इसका लीवर व किडनी फेल हो गया था। वह पिछले चार दिनों से बीमार चल रहा था। बता दें, उद्यान स्थित शवदाह गृह में इसका अंतिम संस्कार किया गया। आपको बता दें कि वर्तमान में उद्यान में कुल नौ बाघ बचे हैं। दस वर्षीय बाघ शिवा को तीन साल की उम्र में बेंगलुरु से रांची लाया गया था। चतरा में शनिवार से सुचारू रूप से चलेगा 18 प्लस का टीकाकरण। झारखंड के चतरा जिले के विभिन्न प्रखंडों में कोरोना वैक्सीनेशन को लेकर कुल 18 टीकाकरण केंद्र बनाए गए हैं। बता दें, टीकाकरण में 18 प्लस से अधिक वालों के लिए वैक्सीन खत्म होने की वजह से पिछले आठ दिनों से टीकाकरण नहीं हो पा रहा था, लेकिन शुक्रवार को 18 प्लस वालों के लिए टीका आ गया है। बता दें, शनिवार को 18 प्लस वालों का सुचारू रूप से विभिन्न केंद्रों पर टीकाकरण होगा। इधर गुरुवार को 45 प्लस के दो सौ छियालीस लोगों ने कोरोना का पहला डोज लिया था, जबकि इक्कीस लोगों को दूसरा डोज लगा था। टेट की वैधता अब आजीवन। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा शिक्षक पात्रता परीक्षा टेट पास होने के प्रमाण पत्रों की वैधता आजीवन होने से झारखंड के एक लाख एक हजार अभ्यर्थियों को लाभ मिलेगा। बता दें, ये प्राथमिक शिक्षकों की होने वाली नियुक्ति के लिए पात्र होंगे। इतने अभ्यर्थी शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण होने के बाद भी अभी तक शिक्षक नियुक्ति नहीं हो पाई है। बता दें, इनमें बड़ी संख्या में पारा शिक्षक भी शामिल हैं। झारखंड में ब्लैक फंगस के चार मरीजों की मौत, दो नए मरीज। झारखंड में ब्लैक फंगस से शुक्रवार को चार मरीजों की मौत हुई है, वहीं दो नए मरीज मिले हैं। झारखंड में ब्लैक फंगस से अब तक अठारह मरीजों की मौत हुई है। स्वास्थ्य विभाग के नोडल पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने शुक्रवार को यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि शुक्रवार को राज्य में चार मरीज ठीक होकर अपने घर गए हैं। बता दें, ब्लैक फंगस के अब तक चौदह मरीज डिस्चार्ज हो चुके हैं। उन्होंने बताया कि झारखंड में ब्लैक फंगस के कुल 105 मरीज विभिन्न अस्पतालों में भर्ती हैं। झारखंड में चार सौ अठहत्तर नए केस मिले हैं। झारखंड में तेरह मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या पाँच हज़ार चौंतीस है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या अड़सठ सौ बत्तीस है। भारत में एक लाख बीस हज़ार तीन सौ तेरह नए केस मिले हैं। भारत में तीन लाख चौवालीस हज़ार एक सौ एक मरीज की मौत हुई है। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या पंद्रह लाख इक्यावन हज़ार पचासी है। वहीं भारत में एक लाख संतानवे हज़ार तीन सौ इकहत्तर मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में भी ग्यारह सौ सत्तर मरीज स्वस्थ हुए हैं।